Hello friends, welcome back to my channel Shyna Goyal. So friends, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी की प्रिपरेशंस भी अच्छी चल रही होंगी। सो, आज की वीडियो हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, that is National Education Policy 2020 या फिर न्यू एजुकेशन पॉलिसी भी इसको बोलते हैं, NEP 2020। तो देखिए, सीटेट का पेपर है या पी एस टेट का पेपर है, इसमें से क्वेश्चन आपको दो क्वेश्चंस, दो तीन क्वेश्चंस डेफिनेटली देखने को मिलते हैं। तो ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, एक ही वीडियो में आप समझ लीजिए आपके दो या तीन नंबर पक्के होते हैं। तो ये वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, इसको बिल्कुल भी स्किप ना करें क्योंकि कोई ना कोई पॉइंट अदरवाइज आपका मिस हो जाएगा। सबसे पहले देखिए, ये जो है यूनियन कैबिनेट ने किस डेट को अप्रूव किया था, दैट इज़ 29 जुलाई 2020। ठीक है, तो ये डेट आपको याद रखनी ज़रूरी है। अब इसकी अगर हम थोड़ी सी हिस्ट्री देखें कि ये एजुको जो पॉलिसी है, ये पॉलिसी आने से पहले कौन-कौन सी पॉलिसी थी, तो वो हम चेक कर सकते हैं। सबसे पहली जो एजुकेशन पॉलिसी थी, that was in 1968 based on Kothari Commission under the government of Indira Gandhi ji. तब प्राइम मिनिस्टर कौन थे? इंदिरा गांधी। ठीक है, 1968 में। सेकंड एजुकेशन पॉलिसी जो आई थी दैट वाज इन 1986। ठीक है, उसको एन, एन पी ई 1986 भी कहते थे, that was under the government of Rajiv Gandhi. फिर जो एन ई पी हमारी अब जिसके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं, ये है थर्ड नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। ठीक है, एजुकेशन पॉलिसी थर्ड है ये, और इसको हम कह सकते हैं कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की फर्स्ट एजुकेशन पॉलिसी है। तो इसके लिए देखिए 2019 में एक ड्राफ्ट एनईपी प्रिपेयर किया गया था by the former chief of Indian Space Research Organisation doctor K Kasturirangan. ठीक है, तो ये नाम आपने याद रखना है। और ये ड्राफ्ट कब प्रिपेयर किया गया था? 2019 में। ठीक है, तो ये इसका जो बेसिक है। और देखिए NEP 2020 के ना 4 पार्ट्स हैं, ये आपको पता होनी चाहिए। वैसे इसमें से कोई क्वेश्चन नहीं आता है, फिर भी 4 पार्ट्स इसके कौन-कौन से हैं। फर्स्ट इज स्कूल एजुकेशन, जिसके बारे में हम इस वीडियो में पूरे डिटेल में विस्तार से बात करने वाले हैं। सेकंड पार्ट है हायर एजुकेशन के रिलेटेड, एंड थर्ड पार्ट में दिए हुए हैं other key areas of focus like women education, ठीक है, एडल्ट एजुकेशन, इस तरह के जो एरियाज हैं उनके बारे में बात की हुई है। And finally the fourth one is making it happen, कि इसको किस तरह से इम्प्लीमेंट किया जा सकता है। तो बेसिक हमारा जो सिलेबस है, जो इसमें कंटेंट आएगा वो आएगा स्कूल एजुकेशन में से, ठीक है, फर्स्ट पार्ट में से। तो इसके अंदर जो भी पर्टिकुलर सब पार्ट्स हैं वो हम कंप्लीटली इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। नेक्स्ट देखिए, सबसे पहले है एम ऑफ एनईपी। एनईपी का एम क्या है? इसका एम है यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एजुकेशन, यानी कि हर एक पर्सन एजुकेटेड हो, starting from pre school to secondary school. ठीक है, और सिर्फ एजुकेशन प्रोवाइड करना इसका एम नहीं है, क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करना एनईपी का एम है। ठीक है, then it focus on fair and inclusive education system for youth by 2030 with 100% literacy rate.
ये क्या है, एम है एनईपी का। तो इसमें से आपको क्वेश्चन आ सकता है कि ये किस चीज़ पर फोकस करती है, ठीक है, कितनी लिटरेसी रेट परसेंट ये कहती है कि होना चाहिए। नेक्स्ट इसमें जो मेन चेंज आई है वो ये है कि ministry of human resource development है जो, उसका नेम चेंज करके एजुकेशन मिनिस्ट्री रख दिया गया है, ठीक है। एमएचआरडी का नेम चेंज करके क्या रखा है, एजुकेशन मिनिस्ट्री। ये क्वेश्चन प्रीवियस पेपर में आया भी हुआ है, टेट के पेपर में, कि एमएचआरडी का न्यू नेम क्या रखा गया है, तो वो क्या है, एजुकेशन मिनिस्ट्री। उसके बाद देखिए टीचर एजुकेशन के लिए इन्होंने क्या कहा है टीचर्स के लिए कि 2030 तक, ठीक है, जो minimum degree qualification teaching job के लिए चाहिए होगी वो कौन सी होगी, four year integrated BEd course. तो जो बच्चे इन फ्यूचर टीचर बनना चाहते हैं वो आप देख लीजिए कि जो इंटीग्रेटेड कोर्स है ना, इसकी फुल ऑन स्कोप है। तो इंटीग्रेटेड कोर्स का काफ़ी ज़्यादा स्कोप आने वाला है आने वाले टाइम में। 2030 तक इन्होंने बोला कि मिनिमम क्वालिफिकेशन ही four year integrated BEd course कर दी जाएगी। तो ये पॉइंट भी बहुत मेन है, टीचिंग के लिए है। नेक्स्ट देखिए अब हम जो इसका बहुत मेन चीज़ है स्कूल एजुकेशन, कि ये स्कूल एजुकेशन के बारे में क्या कहते हैं। जो पहले पॉलिसी थी 1986, उसमें क्या सिस्टम था, टेन प्लस टू, क्लास टेन के बाद टू इयर्स कौन से होते थे आपके स्ट्रीम के, ठीक है। जब हम स्ट्रीम चूज़ करते थे हम कहते कि भैया तुमने क्या लिया, कॉमर्स लिया, आर्ट्स लिया है, ठीक है। जो बच्चा आर्ट्स लेता था वो कॉमर्स की स्टडी नहीं कर सकता था, ठीक है। रिजिड करिकुलम होता था कि जो चीज़, जो स्ट्रीम, जो फील्ड आपने चूज़ कर ली वही रह जाएगी, आप फ्लेक्सिबिलिटी नहीं थी करिकुलम में, ठीक है। सिलेबस में फ्लेक्सिबिलिटी नहीं थी, बच्चा रिजिड होकर रह जाता था कि उसने अगर आर्ट्स चूज़ कर लिया तो उसका स्कोप सिर्फ आर्ट्स की जो स्ट्रीम्स होती हैं फर्दर वहीं तक सीमित रह जाएगा। लेकिन एनईपी कहती है कि स्ट्रीम का सिस्टम होना ही नहीं चाहिए। इन्होंने नया सिस्टम क्या दिया है, five plus three plus three plus four. ये आपको एज इट इज़ याद करना है क्योंकि ये एज इट इज़ पेपर में आया हुआ है। ये इसमें देखिए आपको ये जो नंबर्स हैं ये डिफरेंट दे देंगे तो आपको सही चूज़ करना है five plus three plus three plus four, sequence भी यही रहना चाहिए, ठीक है। ये क्वेश्चन आया भी हुआ है और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, ठीक है, स्कूल एजुकेशन के रिलेटेड। तो देखिए ये जो सारा सिस्टम है five plus three plus three plus four वाला, ये है तीन साल से अठारह साल की एज में, ठीक है। पंद्रह साल का पूरा स्कीम इन्होंने बताई है बच्चों की स्कूल एजुकेशन के रिलेटेड। तो जो पहले पाँच साल हैं वो है फाउंडेशनल स्टेज। फाउंडेशनल स्टेज में सबसे पहले देखिए आंगनवाड़ी या फिर प्री स्कूल होता है जिसमें बच्चा तीन साल तक इस चीज़ में इन्वॉल्व होता है, ठीक है। तो इसमें तीन से छः साल की जो एज है वो होती है। ये चीज़ आपको याद रखनी है कि फाउंडेशन जो स्टेज है इसमें पाँच साल होता है, तो उसके बाद दो पार्टीशंस होती हैं, ये दोनों चीज़ें जो हैं फाउंडेशनल स्टेज में है, ठीक है। तो नेक्स्ट जो टू इयर्स हैं वो बच्चा क्लास वन या क्लास टू में अपना स्पेंड करता है और छः से आठ साल का बच्चा होता है इस टाइम पर। उसके बाद आती है प्रेपरेटरी स्टेज। यहाँ पर देखिए जो एग्जाम्स लेने हैं ना वो स्टार्ट कर देते हैं, इससे पहले जो एग्जामिनेशन का सिस्टम होता है वो स्टार्ट नहीं होता। प्रेपरेटरी स्टेज में एग्जामिनेशन सिस्टम स्टार्ट होता है।
ये चीज़ आप ध्यान में रखें। तो यहाँ पर भी बच्चे के तीन साल जाते हैं, ठीक है। ये जो थ्री इयर्स है, फाइव क्या है फाउंडेशनल स्टेज, ये अनदर थ्री क्या है प्रिपरेटरी स्टेज। तो आठ से ग्यारह साल तक बच्चा इस स्टेज में रहता है और क्लास थ्री फोर फाइव इस चीज़ के अंडर आती हैं। बस देखिए प्रिपरेटरी स्टेज ये जो मैंने लिखा हुआ है ना, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है कि प्रिपरेटरी स्टेज है, क्या एज है बच्चे की इसके अंदर और क्या क्लासेस हैं इसके अंदर। क्लियर हो गई ये चीज़। उसके बाद है देखिए middle age, middle stage, sorry middle stage होती है क्लास सिक्स सेवन और एट के बच्चे, ये होते हैं ग्यारह से चौदह साल के, और तीन साल की ए, स्टेज ये है, तो ये वाला जो थ्री है ये मिडल स्टेज को डिनोट करता है। और यहाँ पे देखिए सिक्स क्लास में ना कंप्यूटर की जो बेसिक नॉलेज होती है वो कोडिंग होती है वो स्टार्ट हो जाती है, वोकेशनल एजुकेशन, ये सारी इस मिडल स्टेज में स्टार्ट कर देते हैं। इसके बाद होती है फाइनली सेकेंडरी स्टेज जो है चार साल की, और ये फोर डिनोट करता है सेकेंडरी स्टेज को। यहाँ पर आपको चार क्लासेस देखने को मिलेंगी, नाइन, टेन, इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास। और बच्चे की एज क्या होगी आपसे चौदह से अठारह साल तक का बच्चा होगा इस स्टेज के अंदर। तो यहाँ पर देखिए स्ट्रीम सिस्टम को इन्होंने कंप्लीटली ख़त्म कर दिया है, क्योंकि पहले तो जो ये टेन प्लस टू था, टू ईयर्स किसके थे, हम कहते थे बच्चा प्लस वन में है, प्लस टू में है, ठीक है, तो क्या स्ट्रीम आप लोगों ने ली है। अब इन्होंने ये चीज़ को अलग ना करके जो सेकेंडरी स्टेज है वो नाइन, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास को बना दिया। यहाँ पर जो बच्चा है, ठीक है, वो कोई भी सब्जेक्ट चूज़ करता है अपनी मर्जी के साथ। ऐसे नहीं है कि अगर बच्चे ने आर्ट्स चूज़ कर लिया तो वो साइंस का कोई सब्जेक्ट नहीं पढ़ सकता। ये चीज़ बिल्कुल ख़त्म कर दी गई है। फ्लेक्सिबिलिटी क्रिएट की है सिस्टम में, एजुकेशन सिस्टम में भी, ठीक है, एग्जामिनेशन सिस्टम में पूरे करिकुलम को फ्लेक्सिबल बनाने की कोशिश की गई है NEP 2020 में। ये चीज़ क्लियर हुई। अब हम बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे है मेन प्रिंसिपल्स क्या हैं इस पॉलिसी के। फर्स्ट is conceptual understanding. अब देखिए जो पहले का सिस्टम होता था, साल के एंड में पेपर होते थे बच्चों के, तो वो चीज़ यहाँ पर बिल्कुल कम्प्लीटली ख़त्म कर दी गई है, क्योंकि बारह बारह पंद्रह पंद्रह चैप्टर्स होते थे तो बच्चों को लर्न करना पड़ता था। लेकिन अब कहते हैं कि रोट लर्निंग को आप डिस्करेज कीजिए, रट्टाफिकेशन को छोड़िए। बच्चे का जब तक कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा वो लाइफ में आगे बढ़ ही नहीं पाएगा, ठीक है। आप एक बार याद कर लेंगे, आपने थ्री इडियट्स मूवी भी देखी होगी, चतुर नाम था उसका और साथ में आमिर खान, ठीक है। दोनों में क्या चीज़ का डिफरेंस था, एक था कंसेप्ट को लर्न करता था, मशीन के बारे में किसको ज़्यादा नॉलेज अच्छे से थी, वो थी आमिर खान को, और जो रोट लर्निंग थी वो चतुर करता था, ठीक है। तो ये कहते हैं कि आपको रोट लर्निंग नहीं करनी है, कंसेप्ट बिल्डअप करना है। उसी के लिए सारी स्ट्रैटेजीज प्लान आउट की जाती हैं। टीचर्स अपना टीचिंग मटेरियल उस अकॉर्डिंग से डिज़ाइन करते हैं, ठीक है। जो टीचिंग स्टाइल्स होते हैं, स्ट्रैटेजीज होती हैं, सभी किस चीज़ पर फोकस करती हैं कि बच्चे के कंसेप्ट डेवलपमेंट अच्छे से हो। Next is continuous evaluation focus होती है। अब हमने पढ़ा है सीसीई के बारे में, इन द प्रीवियस वीडियोस हमने बहुत डिटेल में सीसीई के बारे में डिस्कस भी किया है, कॉन्टिन्यूस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन। अब देखिए पहले वही चीज़ जो हम डिस्कस कर रहे हैं कि एस ए होता था, सारे पॉइंट्स क्या ना इंटर रिलेटेड हैं।
साल के एंड में या फिर साल में दो बारी जो पेपर होते हैं, तो उस चीज़ को ये पॉलिसी डिस्करेज करती है कि सिर्फ इस चीज़ से हम बच्चे की जो असेसमेंट है वो नहीं कर सकते, बच्चे को इवेलुएट नहीं कर सकते। बच्चे की इवेलुएशन डेली बेसिस पर होनी चाहिए, किस तरह से वो एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होता है, क्लास में कितनी पार्टिसिपेशन है, कितना रिस्पॉन्स देता है बच्चा, ठीक है, हर एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करता है या नहीं करता है। तो डेली, वीकली, पंद्रह दिन के बाद, ठीक है, महीने के बाद, मतलब ईच एंड एवरी डे बच्चे को इवेलुएट करना चाहिए। क्या होता है, कॉन्टिन्यूस इवेलुएशन पर फोकस। देन हम कहते हैं फॉर्मेटिव असेसमेंट। ये फॉर्मेटिव असेसमेंट भी क्या है, एक या दो चैप्टर्स करवा दिए, उसके बाद बच्चे का टेस्ट ले लिया, क्विज करवा दी, असाइनमेंट दे दी, प्रोजेक्ट दे दिया, इस बेसिस पर क्या है, बच्चे की फॉर्मेटिव असेसमेंट होती है। क्लियर। और समेटिव असेसमेंट को ये डिस्करेज करते हैं। ये क्या होती है, बेसिकली सेमेस्टर के एंड में, ठीक है। ये क्या है, असेसमेंट फॉर लर्निंग, और ऐसे क्या होता है, असेसमेंट ऑफ लर्निंग, ठीक है। थोड़ा रिवाइज कर रहे हैं जो हमने पीछे भी किया हुआ है। नेक्स्ट क्या है, to evaluate progress of child. बच्चे की प्रोग्रेस को इवेलुएट करने के लिए एक सेंटर एस्टेब्लिश किया गया है जिसका नाम है परख, और इसके रिलेटेड हम इन द कमिंग स्लाइड्स भी डिस्कस करेंगे। नेशनल असेसमेंट सेंटर का नेम है Parakh. Next point, standardise to flexible learning की तरफ ये पॉलिसी लेकर चलती है। जैसे हमने डिस्कस किया है कि चाहे इवैल्यूएशन का क्राइटेरिया है या टीचिंग स्ट्रेटजीज हैं या करिकुलम है, लर्निंग है, स्टैंडर्डाइज नहीं होना चाहिए कि बच्चे बोरिंग तरीके से बुक्स में से पढ़ रहे हैं, टीचर ब्लैक बोर्ड में पढ़ा रहे हैं और स्टूडेंट्स बिल्कुल इनएक्टिव होकर सिर्फ लेक्चर को सुन रहे हैं, ठीक है, उसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं है, बच्चे इंटरेस्ट नहीं ले रहे। वो चीज़ ख़त्म करनी है हमने जो स्टैंडर्ड क्राइटेरिया पहले से चला रहा है। फ्लेक्सिबल लर्निंग होनी चाहिए, यानी कि लर्निंग टू लर्न। ये नहीं हमने लर्न करना कि क्या लर्न कर रहे हैं हम, ठीक है, हमने ये लर्न करना है कि किस तरह से हम चीज़ों को लर्न करेंगे, कंसेप्ट किस तरह से बिल्ड करेंगे। ये नहीं कि जो पूरा एक पैराग्राफ है उसको दिमाग में किस तरह से उतारना है, ये देखना है कि वो पैराग्राफ में क्या बोला गया है, एक्चुअल बात क्या है, ठीक है। हम कहते हैं ना कि बच्चों को बेटा आप अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हो, आपको चीज़ समझ में आनी चाहिए, हमें नहीं चाहिए कि आप वर्ड टू वर्ड लिखें, आपका कंसेप्ट सही होना चाहिए, आपका मीनिंग सही होना चाहिए। That is what flexible learning, कि आप अपनी तरह से उस चीज़ को समझें और अपनी वर्डिंग में उसको लिखें, तभी वो फ्लेक्सिबल इवैल्यूएशन भी होगी। Then teach with respect to, अब जो टीचर्स हैं किस तरह से टीच करेंगे। अब क्लास में देखिए डाइवर्सिटी ऑफ स्टूडेंट्स होती हैं, पोटेंशियल कितना है बच्चों का, क्रिएटिव लर्नर्स होते हैं जिनकी क्रिएटिव थिंकिंग है, लॉजिकल थिंकिंग वाले स्टूडेंट्स होते हैं, और क्रिटिकल थिंकिंग बच्चों की एनहांस करनी चाहिए। सभी चीज़ को देखते हुए क्लास में टीचिंग की जानी चाहिए ताकि जो इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स हैं या क्रिएटिव हैं उनको और चैलेंजिंग एनवायरनमेंट मिले।
और जो थोड़े से डल हैं या वीक स्टूडेंट्स हैं वो भी राइज कर पाएँ, ठीक है, वो भी अपनी जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट है उसको इंक्रीज कर पाएँ। Then next is equitable and inclusive education. सभी को एक समान समझना, क्लास में एक समान नॉलेज देना बिना किसी भेदभाव के। ये चीज़ हम इंक्लूसिव एजुकेशन में भी देख सकते हैं, जिसको कहते हैं समावेशी शिक्षा, जहाँ पर बच्चा without any discrimination on the basis of caste, creed, religion या फिर कोई हैंडीकैप है, डिसेबल्ड चिल्ड्रन है, सभी को ये हक है कि वो एक ही क्लास में बैठकर पढ़ें। तो इस तरह की जो एनवायरनमेंट है क्लासरूम का, ठीक है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो सब हम आगे भी पढ़ेंगे कि स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर है या जो बिल्डिंग एनवायरनमेंट है वो किस तरह से होना चाहिए ताकि वो इंक्लूसिव एजुकेशन को प्रॉपरली सपोर्ट कर सके, ठीक है। नेक्स्ट is experiential learning. अब आप आगे देखेंगे जो प्रोग्रेस कार्ड होगा ना, जो हम कहते हैं कि हमारा रिपोर्ट कार्ड है, हमें हमारे टाइम पे क्या होता था कि सिर्फ मार्क्स देखते थे हंड्रेड परसेंट में से, अगर तो आपके आगे भैया एट्टी प्लस परसेंटेज फिर तो आपको मिल जाएगी, एक आधी चॉकलेट मिल जाएगी, है ना, आपको नया साइकिल ला के दे देते थे। लेकिन अगर उससे कम नंबर आए तो डिपेंड करता है कि कितने चांटे आकर पढ़ने वाले हैं, ठीक है। लेकिन आज के टाइम में ग्रेडिंग सिस्टम हो गया, एक्सपीरियंशियल लर्निंग हो गया, ठीक है, जहाँ पे प्रोग्रेस कार्ड में सिर्फ आपकी परसेंटेज नहीं होती, ओवरऑल दिखाया जाता है कि बच्चा इस फील्ड में किस तरह से है, उस फील्ड में किस तरह से है, ठीक है। हर फील्ड को नज़रअंदाज नहीं किया जाता, हर फील्ड को इम्पोर्टेंट समझकर बच्चे की इवेल्युएशन की जाती है। और एक्सपीरियंस्ड बेस्ड लर्निंग करते हैं, यानी कि प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग यहाँ पर होती है, that is learning by doing. इसको क्या कहते हैं, काइनेस्थेटिक लर्निंग भी कहते हैं। तो अगर आपको लर्निंग बाय डूइंग आ जाए या फिर एक्सपीरियंशियल लर्निंग आ जाए या फिर काइनेस्थेटिक लर्निंग आ जाए, it all means the same. Principles हमारे क्लियर हो गए। देखिए बच्चों, अगर आपको ये अच्छे से समझ में आ रहा हो, वीडियो हेल्पफुल लग रही हो तो इसे लाइक एंड शेयर साथ में करते जाइए। अब हम अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं। देखिए लैंग्वेज के बारे में एनईपी में क्या कहा गया है, इससे देखिए जो ये हेडिंग्स मैंने बनाई है ना, इससे आपको थोड़ा क्लियर हो जाएगा कि क्या क्या पॉइंट्स स्कूल एजुकेशन के रिलेटेड इन्होंने बताए हैं और उसमें क्या क्या फर्दर सब डिटेल्स हैं। तो आप इसी तरह से इसको लर्न करें तो आपको कन्फ्यूजन भी नहीं होगी, क्योंकि ये पॉलिसी में काफ़ी सारी चीज़ें हैं तो कन्फ्यूजन हो जाती है, तो इसको इस तरह से डिस्टिंग्विश कर दिया है। लैंग्वेज में होता है मल्टीलिंग्विज्म को सपोर्ट करते हैं, थ्री लैंग्वेज फार्मूला होता है, ठीक है, जहाँ पे एक मदर टंग हो गई आपकी, सब समझ लीजिए दो इंडियन लैंग्वेजेस होगी और एक आपकी फॉरेन लैंग्वेज हो सकती है। जैसे एक होती है मदर टंग, फिर एक होती है आपकी जो नेटिव लैंग्वेज है, प्लस देन जनरली इंग्लिश ही होती है। आप स्कूल्स में देखेंगे तो इंग्लिश ही क्या होती है, फॉरेन लैंग्वेज है बेसिकली ये, तो यही थ्री लैंग्वेज में इंक्लूडेड होती है।
उसके बाद क्लास सिक्स से क्लासिकल लैंग्वेज, कोई भी इनमें से एक, कोई भी एक क्लासिकल लैंग्वेज बच्चा ऑप्ट करता है, ठीक है, वो सीखता है। उसके बाद जो मिडिल स्टेज है, मिडिल स्टेज में कौन-कौन सी क्लासेस आती थी, जल्दी से कमेंट कीजिए। मिडिल स्टेज में हमारी क्लासेस आती थी क्लास सिक्स, सेवन और एट, ठीक है। तो वहाँ पर बच्चों को एक फॉरेन लैंग्वेज कोई भी चूज़ कर सकते हैं इनमें से, तो कोई भी एक फॉरेन लैंग्वेज यहाँ पर चूज़ करनी है ताकि वो आगे जाकर अगर कुछ इस रिलेटेड अपनी फील्ड में बनाना चाहते हैं, अपना नाम कमाना चाहते हैं या फिर जॉब अटेन करना चाहते हैं, कोई फॉरेन कंट्री में जाना चाहते हैं, तो उनको कोई ना कोई इनमें से एक फॉरेन लैंग्वेज आनी चाहिए, ठीक है। लैंग्वेज वाला कंसेप्ट क्लियर हो गया। चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। अब देखिए जो प्रोग्रेस कार्ड की बात की थी ये हम करते हैं, उससे पहले परख एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड एनईपी लेकर आई है, जिसमें इन्होंने कहा है कि बच्चे की परफॉर्मेंस अच्छे से देखी जानी चाहिए, बच्चे की असेसमेंट, उसको रिव्यू करना चाहिए, analysis of knowledge and holistic development, बच्चे को किस तरह से नॉलेज प्रोवाइड की जा रही है, ठीक है, और किस तरह की नॉलेज बच्चे को है, बच्चे का ओवरऑल डेवलपमेंट देखा ना, देखा जाना चाहिए, होलिस्टिक डेवलपमेंट। सिर्फ ये नहीं देखना कि मेंटली बच्चा कितना अच्छा है, physical, mental, emotional, moral, spiritual, every aspect देखना चाहिए बच्चा को। तो ये टर्म किसने दी है? परख, National Education Policy NEP 2020। तो देखिए ये चीज़ आपको वर्ड टू वर्ड याद होना चाहिए। पी से परफॉर्मेंस, ए से असेसमेंट, आर से रिव्यू एंड एनालिसिस, ए से analysis of knowledge for K and H for holistic development. Clear हो गई ये चीज़। अब देखिए प्रोग्रेस कार्ड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रोग्रेस कार्ड जैसे कि हमने पहले बात की है, वहाँ पे सिर्फ परसेंटेज मैटर होती थी, लेकिन अब 360 degree multi dimensional progress card बच्चों का बनाया जाता है यहाँ पर, जहाँ पर सभी डोमेन्स देखी जाती हैं। कॉग्निटिव डेवलपमेंट किस तरह की है, कॉग्निटिव किसके साथ रिलेटेड है, मेंटल एक्टिविटीज़, माइंड के साथ, कितने मार्क्स आए हैं समझ लीजिए बच्चों के। उसके बाद अफेक्टिव डोमेन जो इमोशन के साथ अटैच्ड है, देन साइकोमोटर डोमेन जो हमारी मसल्स या फिर मस्कुलर मूवमेंट्स के साथ कोई फिजिकल एक्टिविटीज़ हैं, ठीक है, उसके साथ रिलेटेड है। तो सभी डोमेन्स इंपॉर्टेंट हैं, सिर्फ आपके मार्क्स इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद देखिए प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग होती है, यानी कि learning by doing. Then is self assessment and peer assessment. अब देखिए बच्चा सबसे बेटर खुद को असेस किस तरह से कर सकता है कि जब वो ग्रुप में बैठता है तब पीयर असेसमेंट, यानी कि उसके ग्रुप मेंबर्स उसके बारे में क्या समझते हैं, उसको कितनी नॉलेज है, या बच्चा खुद को कितने मार्क्स देता है। हम कहते हैं ना कि तुम्हें क्या पता, तुम्हें कितनी नॉलेज है, खुद के हिसाब से बताओ, तो वो क्या है, सेल्फ असेसमेंट, खुद को असेस करना, ये चीज़ होती है। इसके बाद देखिए एक है पोर्टफोलियो असेसमेंट। तो फ्रेंड्स अगर आपने मेरी प्रीवियस वीडियोस देखी हैं जहाँ पे हमने tools and techniques of evaluation को डिस्कस किया है, तो वहाँ पे टूल है एक पोर्टफोलियो असेसमेंट, ठीक है, तो वो आप डेफिनेटली चेक कीजिए उसकी डिटेल्स। तो ये भी पोर्टफोलियो असेसमेंट किसका पार्ट है, प्रोग्रेस कार्ड में इस बेसिस पर भी असेसमेंट की जाती है, दैट इज़ 360 डिग्री या फिर मल्टी डायमेंशनल असेसमेंट कह लीजिए, ठीक है। तो ये आपने जो नाम है ना बेसिकली ये याद रखने हैं, क्लियर। और इसमें होलिस्टिक डेवलपमेंट एक बहुत मेन वर्ड है, देन ऑल डोमेन्स, ये सारी क्या है एक समझ समझ लीजिए कि कीवर्ड्स हैं, ये सभी आपको अच्छे से पता होने चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, इन सभी जो स्लाइड्स मैं आपको शो शो कर रही हूँ इनका आप स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए अपने पास, या फिर आप नोट डाउन करना चाहते हैं, आप अपने हैंड रिटन नोट्स बना रहे हैं हैंडमेड, तो आप ये डेफिनेटली सारी चीज़ एज इट इज़ कॉपी कर लीजिए। अब इसमें National Education Policy में एक और बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है जिसके अकॉर्डिंग काफ़ी सारे क्वेश्चंस फ्रेम आउट होते हैं, तो ये है ई सी सी ई, यानी कि अर्ली चाइल्डहुड केयर एजुकेशन। और देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि एन ई पी इस चीज़ पर बहुत फोकस करती है। एन ई पी क्या कहती है कि बच्चे की जो मेंटल डेवलपमेंट है, 85% डेवलपमेंट जो है बच्चे की 6 साल का जब वो हो जाता है ना तब तक हो जाती है, इसलिए पहले 6 साल बच्चे के बहुत क्रूशियल होते हैं, उसको बहुत ध्यान से बच्चे को एक्सपोजर देना चाहिए, ठीक है। एनवायरनमेंट उसके अराउंड जो है बहुत बेटर, बहुत अच्छा होना चाहिए। तो एजुकेशन इस टाइम पर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। सो देखिए ये जो स्टेज है, फाउंडेशनल स्टेज हमने किया था, 3 से 6 साल तक के बच्चे थे जो वो आंगनवाड़ी में या फिर किंडरगार्टन में, नर्सरी, प्ले स्कूल में, ठीक है, वहाँ पर जाते हैं। एंड उसके बाद जो 6 से 8 साल के बच्चे हैं वो जाते हैं अर्ली प्राइमरी एजुकेशन में, यानी कि क्लास 1 एंड क्लास 2 में, ठीक है। तो ये 3 से 8 साल तक का जो टाइम पीरियड है फाउंडेशनल स्टेज का, यहाँ पर एन ई पी कहती है कि अर्ली चाइल्डहुड केयर एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये किस तरह से होनी चाहिए, सिर्फ एग्जामिनेशन बेस्ड या फिर बच्चों पे बर्डन नहीं डालना चाहिए, बच्चे खुद से एक्टिविटीज़ करके सीखें, ठीक है, sports based, activity based, exploration based. तो इस तरह की एजुकेशन बच्चों को मिलनी चाहिए क्योंकि 85% ऑफ द मेंटल डेवलपमेंट कह लीजिए, कॉग्निटिव डेवलपमेंट जो हम कहते हैं कि एक बेसिक माइंड का विकास होता है, ठीक है, वो सारी उम्र हमारे साथ चलता है, तो वो 6 साल की उम्र तक हो जाता है at the age of 6 years. तो ये पहले वाली फाउंडेशनल स्टेज बहुत क्रूशियल है हर बच्चे की लाइफ में। तो बच्चा चाहे किसी भी सोसाइटी से बिलोंग करता है, चाहे इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से है, चाहे हायर सेक्शन से है, तो यहाँ पर ये कहते हैं कि हर बच्चे को राइट है और यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एजुकेशन कि इस साल तक के बच्चे कम से कम चाहे किसी भी सोसाइटी से बिलोंग करते हैं, उनको पकड़ के लाओ और एजुकेशन प्रोवाइड करो। उनको प्राइमरी आंगनवाड़ी में भी होना चाहिए, ठीक है, प्री प्राइमरी एजुकेशन भी बच्चों को डेफिनेटली मिलनी चाहिए। इसके लिए इन्होंने क्या कुछ मेजर्स भी सजेस्ट किए थे कि हम स्कूल में जो है आंगनवाड़ी या फिर किंडरगार्टन को स्कूल के साथ कोलैबोरेशन करके हर स्कूल में जो है किंडरगार्टन भी होता कि बच्चा अपनी हायर एजुकेशन बिल्कुल बिल्कुल फाउंडेशनल स्टेज से स्टार्ट करके हायर एजुकेशन तक एक ही स्कूल में जा सके, ताकि बच्चों को स्कूल चेंज करने की भी ज़रूरत ना पड़े। ठीक है, इस तरह से ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। इस पर काफ़ी सारे क्वेश्चंस आते हैं पेपर में, सीटेट का पेपर हो या फिर आपका किसी भी स्टेट लेवल का पेपर हो, उसमें आपको ECCE पर काफ़ी सारे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। अब देखिए एक डिसेबिलिटी राइट है and text book and curriculum के रिलेटेड फाइनली NEP में क्या कहा गया है कि जो डिसेबल्ड बच्चे, हम कहते हैं इंक्लूसिव एजुकेशन होनी चाहिए, तो NEP कहता है कि नॉर्मल और डिसेबल्ड बच्चों को एक ही स्कूल में पढ़ने का राइट है, एक ही स्कूल में वो पढ़ें। पढ़ेंगे कैसे अगर स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर इस तरह का होगा, फॉर एग्जांपल जो हैंडीकैप्ड हैं, ठीक है, व्हील चेयर पर हैं, या तो उनकी क्लासेस नीचे लगाई जाएं या फिर स्टेयर्स की बजाय जो रैंप होता है वो भी होना चाहिए स्कूल में। टेक्नोलॉजी इस तरह की होनी चाहिए कि बच्चे हर तरह की लर्निंग कर पाएँ, audio video video and audio visual both, ठीक है, काइनेस्थेटिक लर्निंग, हर तरह की लर्निंग हो ताकि बच्चा किसी भी तरह की डिसेबिलिटी है अगर बच्चे में तो वो सफ़र ना करे स्कूल में, हर तरह की एजुकेशन होनी चाहिए। And compulsory special education for disabled, अगर कुछ इस तरह के बच्चे हैं जो एक ही क्लास में बैठकर नहीं पढ़ पा रहे हैं तो स्पेशल टीचर्स उनके लिए एलोकेट किए जाने चाहिए, compulsory special education for disabled. ये पॉइंट क्लियर हो गया डिसेबल्ड राइट्स का। देन इस टेक्स्ट बुक एंड करिकुलम के लिए इन्होंने कहा है कि सिलेबस जो है वो रिड्यूस किया जाए, करिकुलम का जो बेसिक कंटेंट है उसको फ्लेक्सिबल बनाया जाए, बच्चे एक्टिविटीज़ करके सीखें। सिलेबस रिड्यूस करेंगे तो क्या होगा, क्रिटिकल थिंकिंग इंक्रीज होगी बच्चों की, साइंटिफिक नॉलेज, ठीक है, लॉजिकल वे ऑफ थिंकिंग होगी, तो लर्निंग भी क्या होगी, साइंटिफिक तरह की होगी। रोट मेमोराइजेशन को हम स्टार्टिंग से डिस्कस करते आ रहे हैं कि बोल रहे हैं रट्टाफिकेशन आपने बिल्कुल नहीं लगाना है, कंसेप्चुअल इंफॉर्मेशन आपकी होनी ज़रूरी है, कंसेप्ट फॉर्म करें आप चीज़ का। हम भी अक्सर कहते हैं कि अगर आपको कंसेप्ट समझ में आ गया, कोई भी एमसीक्यू आ जाए आप कर देंगे। क्यों कर देंगे? क्योंकि कंसेप्ट में ही सारी पावर छुपी होती है, ठीक है। उसके बाद क्लास सिक्स से इन्होंने बोला है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट मिडिल स्टेज की स्टार्टिंग वाली क्लास है, वोकेशनल एजुकेशन यहाँ से प्रोवाइड करनी स्टार्ट कर दी जाती है, प्लस इंटर्नशिप के लिए बच्चे जाएंगे किसी स्पेसिफिक जगह पर, ठीक है, दस दिन की इंटर्नशिप होती है, तो वो अब क्लास सिक्स ऑनवर्ड्स ही स्टार्ट हो जाएगी। इसके अलावा और क्या था कि बच्चे कंप्यूटर की जो नॉलेज है, कोडिंग है, वो स्टार्ट हो जाती है। देखिए एच टी एम एल आपने सुना होगा, कंप्यूटर में अगर आप कोडिंग स्टार्ट करते हैं सबसे पहले एच टी एम एल सिखाई जाती है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है, तो वहाँ से कोडिंग स्टार्ट हो जाती है क्लास सिक्स ऑनवर्ड्स। देन इन्होंने कहा है कि नेशनल टेक्स्ट बुक्स हैं उनको अपडेट करने की, अपग्रेड करने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि जेंडर बायसनेस को ख़त्म करना है, इंक्लूसिव एजुकेशन को लेकर आना है, काफ़ी सारे कंसेप्ट्स हैं, तो टेक्स्ट बुक उसमें बहुत बड़ा रोल अदा करती है। हमने जेंडर बायस में काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया है कि टेक्स्ट बुक में किचन में मदर्स दिखाई जाती है ना, कोई फील्ड जॉब है या फिर ऑफिशियल जॉब है तो बैग पकड़कर, सूटकेस पकड़कर एक मेल को दिखाया जाता है। इस तरह की जेंडर बायसनेस बुक्स में नहीं दिखाई जानी चाहिए, इक्वल होना चाहिए, इक्वलेबल।
आइडेंटिटी शो करनी चाहिए सभी की, ठीक है। सो, यहाँ पर हमारी एनईपी का फ्रेंड्स जो टॉपिक है इसके सभी पॉइंट्स है ये कंप्लीट होते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल रही हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, till then keep watching friends.